नमस्कार दोस्तों स्वाटात है आप सबका Fire Safety Academy में दोस्तों आज की वीडियो में हम जान देंगे कि Major Firefighting Appliances क्या होते हैं और ये कितने प्रकार क्यों होते हैं चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहरे देख लेते हैं कि Firefighting Appliances या Appliances क्या होते हैं किसे कहते हैं ऐसे कोई भी वीकल जिसका एूज फायर फायर पायटिंग के दोरान किया जाता है उसे Firefighting Appliances या Appliances कहा जाता है ये जो वीकल होते हैं ये इनकी performance के इसाब से और जो material इन में Firefighting के लिए यूज किया जाता है उसके अकॉर्डिंग किये गया रहते हैं इन वीकल्स का यूज़ फायर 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 फा और पर देखें कि अधर आपलाइंस में क्या क्या आते हैं तो पहला जो होता है वह यूटिलिटी विकल्स होता है जिसे qrtv बोलते है water smoke when होता है जिसे water mist when भी बोलते हैं और जो तीसरा होता है वह water tender होता है type a b and x तो अभी वीडियो में हमने सिर्विन के type देखे और fire apparatus का होते है यह देखा हमने आगे जो वीडियो जाने वाली है वो fire tender तो आज के लिए इतना ही वीडियो को यहां तक लेखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए stay safe be happy and जाहिए